जाहिर सी बात है, पूरी दुनिया ने देखा है नरेंद्र मोदी साहब को कि जिस तरह उन्होंने अपना दिन रात एक किया है अपने मुल्क की डेवलपमेंट के लिए, और इंडिया में जो डेवलपमेंट हुई है वो पूरी दुनिया।
इंडिया के अंदर नरेंद्र मोदी ने खुद भी टी सेलर था, उसने एक टी सेलर के बेटे को चीफ मिनिस्टर बना दिया है, मोहन यादव को, मध्य प्रदेश का।
I guess he is the right prime minister at the right time, क्योंकि जो सर्कमस्टांस है राइट now.
Narendra Modi किस तरह जो इंडिया की एलीट है उसको उसने कॉर्नर कर दिया। ये चीज Pakistan में नहीं है, Pakistan के अंदर एलीट का कब्जा है।
Palestine is thankful to India कि पैलेस्टीन इंडिया का शुक्रिया क्यों अदा कर रहा।
आप इमेजिन कर लें कि कितनी बड़ी बात है ये। हम पचास हजार चीज़ों पे नरेंद्र मोदी को क्रिटिसाइज मैं खुद करता हूँ, is doing this, is doing that, but the question is कि ये वो नीचे से एलीट, जो नीचे से जो middle class, lower middle class लोगों को उठाना।
एक ऐसे वक्त में जब हमसाया मुल्क भारत की फार्मास्यूटिकल कंपनियां 28 अरब डॉलर की बरामदात करती हैं।
ये देखिए ट्रेन के ऊपर ये सोलर पैनल्स लगे हुए हैं और ये ट्रेन चल रही है। तो क्या लग रहा है कि कौन सी कंट्री हो सकती है?
I think South Korea.
India.
India?
Yes.
India इतना एडवांस हो गया?
ये ਸਾਡੀ एलीट आर नहीं कि जब दिल किया उठा के कहा जी आज के बाद ये फलां बंदा होगा, ये ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਉੱਤੇ ਲਾ ਦਿਓ। ठीक है जनाब। इंडिया में देखें नरेंद्र मोदी ने एक स्टैंडर्ड सेट किया हुआ है। नरेंद्र मोदी किस तरह जो इंडिया की एलीट है उसको उसने कॉर्नर कर दिया। ये चीज Pakistan में नहीं है, Pakistan के अंदर एलीट का कब्जा है, पॉलिटिकल एलीट का कब्जा है। इंडिया के अंदर नरेंद्र मोदी ने खुद भी टी सेलर था, उसने एक टी सेलर के बेटे को चीफ मिनिस्टर बना दिया है, मोहन यादव को, मध्य प्रदेश का। आप इमेजिन कर लें कि कितनी बड़ी बात है ये। हम पचास हजार चीज़ों पे नरेंद्र मोदी को क्रिटिसाइज मैं खुद करता हूँ, is doing this, is doing that, but the question is कि ये वो नीचे से एलीट, जो नीचे से जो middle class, lower middle class लोगों को उठाना। अब ये जो आ, क्या नाम है इनका, मोहन यादव जो है, इनकी ये थ्री टाइम एमएलए रह चुके हैं, पहली बात है मध्य प्रदेश में। ये फिर अपनी सीट यहां से जीत गया। एजुकेशन मिनिस्टर रहा है, एजुकेशन मिनिस्टर रहा है मध्य प्रदेश में। किस तरह ये नीचे से लीडरशिप को ऊपर लेके आते हैं। मुझे याद है इमरान खान जो Pakistan के साबिक वज़ीर आज़म जो थे, उन्होंने पंजाब के अंदर एक इंतहाई नालायक शख्स को चीफ मिनिस्टर बना दिया और मैं I was in USA तो मुझे किसी एक इमरान खान के सपोर्टर ने कहा देखें किस तरह मिडिल क्लास को ऊपर लेके आ रहे हैं। मिडिल क्लास को इस तरह ऊपर नहीं लेके आते कि आप यकदम एक अननोन बंदे को आप पावर दे दें, ना उसके अंदर कैपेसिटी है, वो नालायक है, उसके अंदर एजुकेशन कोई नहीं है, उसको स्टेट रन करने का तजर्बा नहीं है, ग्यारह करोड़ लोगों के ऊपर आपने उसको बना दिया। मिडिल क्लास का ये तरीका है, वो तीन दफ़ा का एमएलए है, उसको आपने एजुकेशन मिनिस्टर बनाया, उसने काम किया, उसको पता चला पार्लियामेंट कैसे चलती है, निज़ाम कैसे चलता है, और फिर आप उसको उठा के तो लीडरशिप का रोल दे देते हैं। इस ਸਾਡੀ एलीट आर नहीं कि जब दिल किया उठा के कहा जी आज के बाद ये फलां बंदा होगा, ये ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਉੱਤੇ ਲਾ ਦਿਓ। ठीक है जनाब। इंडिया में देखें नरेंद्र मोदी ने एक स्टैंडर्ड सेट किया हुआ है, हम उसको पचास दफ़ा क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन आप इमेजिन कर लें कि उसने किस तरह, और यादव जो है, ये जो मोहन यादव जो कि सीएम साहब नए बने हैं, आप इमेजिन करें he is very close to RSS, prominent leader हैं ओबीसी के। ओबीसी मींस जो कि अदर बैकवर्ड क्लास है, ये एक टर्म है बेसिकली इंडिया के अंदर इस्तेमाल होती है जो कि एजुकेशनली और सोशली बैकवर्ड जो का, कास्ट है आ, उनके लिए। और आपको पता है कि जो आ, इस स्टेट में I think if I am not wrong 48% जो स्टेट की पॉपुलेशन है that is OBCs in in Madhya Pradesh, यानी कि अदर बैकवर्ड जो कास्ट है। सो, अब आप अंदाज़ा लगा लें कि किस तरह उन्होंने पकड़ के निज़ाम को झंझोड़ दिया कि खुद वो कहता जी मैं तो चाय वाले का बच्चा हूँ, चाय बेचता था और मैं वजीर आजम बना, लेकिन मैं चाय, लेकिन वो लड़के ने उन्होंने पढ़ के दिखाया। So he is raising the entire middle class, low middle class को या लोअर क्लास को उठा के वो कहाँ के कहाँ लेके जा रहे हैं। That's how you create a leadership. आप लीडरशिप ऐसे क्रिएट करते हैं। और इधर हमारे यहाँ यहाँ पे बाप सदर वजीर आजम, नाना सदर, दादा सदर, वालदा वजीर आजम, वालिद सदर, ਅੱਗੋਂ आप वजीर आजम के कैंडिडेट। मतलब हमारे यहाँ तो ਲੁੱਟ ਪਈ है ना, ਲੁੱਟ ਪਈ है ये अब आप इमेजिन करें ਲੁੱਟ मची हुई है हमारे यहाँ। और Pakistan में कोई सोच सकता है बंदा कि हम एक middle class, lower middle class को जो है वो चीफ मिनिस्टर बनाएंगे? नहीं। और इस तरह बनाएंगे कि वो कैपेबल भी हो, उसके अंदर कैपेसिटी भी हो। ये नहीं है कि आप उसको सीएम बना दें तो वो बेचारे ਦੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਕੰਬਦੇ ਹੋਣ। चलो इंडिया के अंदर तो बहुत सारी स्टेट है, the prime minister can not ask every state कि वो क्या कर रहा है, वहां पे स्टेट अपना काम कर रही होती है and they have the people there. कि ये कैसे मुमकिन है यार, Pakistan के अंदर कोई ऐसे लोग नहीं है।
हमारी वो पीपल्स पार्टी का मैं अक्सर कहता हूँ, पीपल्स पार्टी क्या करती है? पीपल्स पार्टी एक हिंदू जो खातून थी उसको सेनेटर बना दिया और फिर उसके ऊपर पॉलिटिक्स की। क्या देखिए जी, हम तो गरीबों को भी एम्पावर कर रहे हैं, हम तो इसको भी एम्पावर कर रहे हैं, इट्स गुड करें, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ ब्राउनी पॉइंट्स के लिए। It's not that they really like that it should go down deep. अगर ये ऐसे हो तो ये अपनी पार्टी में आज़ादी रहे। और साथ में नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस को भी टफ टाइम दिया और अब कांग्रेस को अपने घर से सदारत निकाल के नया सदर बनाना पड़ा, ठीक है ना जनाब। सो ये है वो पॉइंट। मैं तो इस चीज को I really want to understand कि ये हाउ दे डू इट, वो कैसे ये चीजें कर लेते हैं। हम हमें तो कोई समझ नहीं आती, हमारे लोगों को तो कोई समझ नहीं आती, ठीक है जी। अभी ये जो रीजनल इलेक्शंस हुए हैं, ये जो Bharatiya Janata Party which is called as Hindu nationalist party, ठीक है जी, उन्होंने स्वीप कर लिया हर चीज।